जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी साथियों का gen z learning guru ji platform में। तो दोस्तों हम लोग यहाँ पे डेली Bihar Police से रिलेटेड धमाकेदार प्रश्नों को करते आ रहे हैं। तो आज की जो प्रैक्टिस सेट आप देख सकते हैं कितना है, तो प्रैक्टिस सेट 20 रखी गई है। पीछे के लेक्चर में हम लोग 750 तक प्रश्न कर चुके थे, उसके आगे हम लोग 751 नंबर प्रश्न को देखेंगे। तो आप लोग से रिक्वेस्ट है, निवेदन है कि आप लोग जितना हो सके वीडियो को शेयर करने में जरूर मदद कीजिए, लाइक कीजिए, comment जरूर कीजिए। तो देखते हैं 751 प्रश्न। देखिए बहुत अच्छा सा प्रश्न है, बहुत सुंदर भी प्रश्न है और इंपॉर्टेंट भी है। 751 प्रश्न करें कि पहला रेल अधिनियम कब बना था, मतलब पहला रेल अधिनियम कब पारित किया गया था। प्रश्न में कहने का मतलब यह है। अगर देखें तो दोस्तों यहाँ पे कोई भी विकल्प जो है ऑप्शन में नहीं दिया गया है, तो पहला रेल अधिनियम जो है कब बना था या पारित कब किया गया था, इस चीज को ध्यान में रखिएगा। तो भारत में जो है इसको पारित किया गया था 1890 ईस्वी में। क्लियर। लेकिन अब ये भी आप लोग को याद करना होगा, ध्यान रखना होगा कि पहला जो रेल है भारत में कब चलाया गया था, तो 16 अप्रैल 1853 ईस्वी को चलाया गया था। 16 अप्रैल 1853 ईस्वी को भारत में सबसे पहले रेलगाड़ी को चलाया गया था। और इसको कब भारत में पारित किया गया था, तो 1890 ईस्वी में। ओके, क्लियर हो गया। अगले प्रश्नों को देखिए 752। 752 प्रश्न है कि सुभाष चंद्र बोस ने अंतरिम सरकार की स्थापना कब की थी। बहुत अच्छा सा प्रश्न है। तो देखिए तो यहाँ पे सी विकल्प दोस्तों जो हो रहा है 1943 ईस्वी में, ये बिल्कुल सही हो रहा है। ठीक है, क्योंकि 21 अक्टूबर, ध्यान रखना होगा आप लोग को, जो आप लोग को बता रहे हैं 21 अक्टूबर 1943, 21 अक्टूबर 1943 को सुभाष चंद्र बोस ने सिंगापुर में स्वतंत्र भारत की एक अस्थायी अंतरिम कह सकते हैं या अस्थायी सरकार की स्थापना या गठन किए थे। कौन? तो सुभाष चंद्र बोस कब किए थे, तो 21 अक्टूबर 1943 को। क्लियर। अगले प्रश्न को देखिए 753। 753 प्रश्न है कि निम्न में से किस मिट्टी को सबसे कम जोतने की आवश्यकता होती है। अच्छा सा प्रश्न है। तो काली मिट्टी को सबसे कम जोतने की आवश्यकता होती है, तो बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है। ओके, अगले प्रश्नों को देखिए 754। 754 प्रश्न है कि हर्षवर्धन ने निम्नलिखित में से किसको हराया था, किसे हराया था। बहुत अच्छा प्रश्न है। तो हर्षवर्धन ने पुलकोस, पुलकेशिन द्वितीय को हराया था। यहाँ पे देखिए तो दोस्तों डी विकल्प सही हो रहा है। हर्षवर्धन ने किसको हराया था इस ऑप्शन के अनुसार, तो पुलकेशिन द्वितीय को हराया था। अगले प्रश्न पर आते हैं 755। 755 प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा कार्य राज्यसभा के सदस्य ही कर सकते हैं, केवल राज्यसभा का सदस्य ही कर सकते हैं। इस ऑप्शन के अनुसार देखें तो इस ऑप्शन का अगर बात करें तो सी विकल्प बिल्कुल सही होगा, क्योंकि राज्य सूची के किसी भी विषय को राष्ट्रीय महत्व को घोषित करना ये जो कार्य है राज्यसभा के सदस्य ही केवल कर सकते हैं, बाकी कोई भी सदस्य नहीं कर सकते हैं। ठीक है, अगले प्रश्नों को देखते हैं 756।
सात सौ छप्पन प्रश्न है कि किस संविधान संशोधन के तहत मतदान की उम्र सीमा जो है 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई है। तो देखिए तो यहाँ पे जो डी विकल्प हो रहा है ये बिल्कुल सही हो रहा, सही हो रहा है। इकसठवां संविधान संशोधन के अनुसार जो है उम्र जो है मतदान करने की, वोट देने का जो उम्र है वह 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दिया गया है। ठीक है, इसके बाद देखते हैं सात सौ सत्तावन प्रश्न है कि उपराष्ट्रपति को पद से हटाने के लिए संकल्प किसके द्वारा पेश किया जाता है और इसको कहां पे पेश किया जाता है। तो देखिए तो यहाँ पे राज्यसभा में पेश किया जाता है। ये विकल्प जो हो रहा है दोस्तों यहाँ पे सही हो रहा है। ठीक है, तो आप लोग से रिक्वेस्ट है, निवेदन है कि आप लोग इसे जितना हो सके शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, comment कीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सात सौ अंठावन प्रश्न देखिए, सात सौ अंठावन प्रश्न है कि पंचायती राज्य से संबंधित संविधान के तिहत्तरवां संशोधन विधेयक पर अपनी सहमति किस समिति ने प्रकट की है। तो समिति का नाम हो जाएगा संयुक्त संसदीय समिति। कौन सा समिति? तो संयुक्त संसदीय समिति। संयुक्त के मतलब होता है सभी का। ओके, तो बी विकल्प सही हो रहा है। अगर बात करें सात सौ उनसठ प्रश्न पे कि लॉर्ड विलियम बेंटिक ने किस समाज सुधारक के प्रयास से भारत में सती प्रथा को अवैध घोषित कर दिया था। तो कौन सा समाज सुधारक था? देखिए तो यहाँ पे सी विकल्प दोस्तों सही हो रहा है, राजा राम मोहन राय। कौन ये जो राजा राम मोहन राय थे ये जो थे एक समाज सुधारक थे, लेकिन लॉर्ड विलियम बेंटिक ने भारत में जो सती प्रथा लागू हो रहा था उसको अवैध घोषित कर दिया था। अगला प्रश्न देखिए सात सौ साठ प्रश्न है कि ईसा पूर्व द्वितीय सदी में कागज बनाने की कला की खोज किस कहां पे किया गया था, मतलब किसके द्वारा खोज किया गया था? तो चीनियों के द्वारा खोज किया गया था। किसके द्वारा दोस्तों? तो चीनियों के द्वारा खोज किया गया था। अगर बात करें सात सौ इकसठ प्रश्न है कि यह कथन किसका है, who lives if India dies, who lives in India dies जो है ये किसका कथन है? तो बात करें ये जो कथन हो जाएगा जवाहरलाल नेहरू का कथन हो जाएगा, डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है। अगर बात करें सात सौ बासठ प्रश्न है कि उस सागर का नाम बताइए जिसकी सीमा तीन महाद्वीपों को छूती है। अच्छा सा प्रश्न है ये, तो कौन सा जो सीमा है जो तीन महाद्वीपों को छूता है वह सागर का नाम बताना है। तो ए ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल सही होगा, भूमध्य सागर। कौन सा सागर दोस्तों? तो भूमध्य सागर जरूर आप लोग को ध्यान में रखना होगा, क्योंकि भूमध्य सागर की जो सीमा है ये तीन महाद्वीपों को निर्धारित करती है। कौन कौन सा महाद्वीप हो जाएंगे जरूर ध्यान में रखिएगा। एक तो पहला यूरोप हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद अगर दूसरे की बात करें तो ये दूसरा जो हो जाएगा अफ्रीका महाद्वीप हो जाएगा, दूसरा कौन सा हो जाएगा? तो दूसरा जो हो जाएगा अफ्रीका महाद्वीप हो जाएगा। अगर बात करें तीसरे महाद्वीप का तो तीसरा में जो हो जाएगा पश्चिम और एशिया महाद्वीप हो जाएगा। तीसरा में बात करें तो पश्चिम और एशिया महाद्वीप हो जाएगा जो भूमध्य सागर से घिरा हुआ है। ओके, अगले प्रश्न पे आते हैं सात सौ तिरसठ। सात सौ तिरसठ प्रश्न है कि ईस्ट तिमोर नामक इंडोनेशिया द्वीप समूह जो है किसकी पूर्व कॉलोनी है? तो यहाँ पे अगर बात करें तो डी ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल सही होगा, पुर्तगाली की। किसकी है दोस्तों? तो पुर्तगालियों ने इंडोनेशिया में मलका ईस्ट तिमोर का, यहाँ पे है मलका ईस्ट तिमोर नामक जो है अधिकार करके वहां से व्यापार किया करते थे ये लोग, तो पुर्तगाली थे। तो यहाँ पे जो डी विकल्प हो रहा है बिल्कुल सही हो रहा है। अगर बात करें सात सौ चौसठ प्रश्न पे कि कोटा क्या है, कोटा ये क्या है, अच्छा सा प्रश्न है ये, कोटा क्या है? तो कोटा जो है एक आयात की मात्रा की सीमा है। कोटा क्या है दोस्तों? तो एक आयात की मात्रा का क्या है, सीमा है। इसे जरूर याद करिएगा, अच्छा प्रश्न है। अगर बात करें सात सौ पैंसठ प्रश्न पे कि बीतपाल और धीमन नामक भारत के दो महानतम कलाकार जो है किस युग से संबंधित है? तो ये पाल युग से संबंधित है। किस युग से संबंधित है? तो पाल युग से रिलेटेड थे। अगर बात करें सात सौ छाछठ प्रश्न पे कि नि, निमुक्त पदार्थों से किसका मूल्य घट जाने पर भी उसकी मांग में वृद्धि नहीं होती है। यहाँ पे निर्मुक्त होना चाहिए था, ठीक है, निर्मुक्त इस तरह होता है दोस्तों। तो निर्मुक्त पदार्थों में किसका मूल्य घट जाने से उसकी मांग में वृद्धि नहीं होती है या नहीं होगी। तो यहाँ पे अगर बात करें दोस्तों तो नमक, यहाँ पे जो सी विकल्प हो रहा है बिल्कुल सही हो रहा है नमक। नमक की जो है अगर इसकी निर्मुक्त पदार्थों में अगर इसका मूल्य घट जाता है तो इसकी मांग में कोई वृद्धि नहीं होती है। ओके, अगर बात करें सात सौ सड़सठ प्रश्न पे कि भारत किस देश को सबसे अधिक निर्यात करता है, मतलब किस देश को सबसे ज्यादा अधिक निर्यात करता है भारत देश, तो संयुक्त राज्य अमेरिका को सबसे ज्यादा निर्यात करता है, ठीक है। अगर बात करें सात सौ अड़सठ प्रश्न पे कि चालुक्यों ने अपना साम्राज्य कहाँ पे स्थापित किया था, तो चालुक्यों ने अपना साम्राज्य जो है मालवा में स्थापित किया था। कहाँ पे स्थापित किया था? तो मालवा में। ओके, अगर बात करें सात सौ उनहत्तर प्रश्न पे, सात सौ उनहत्तर प्रश्न है कि उच्च न्यायालय और सर्वोच्च न्यायालय द्वारा नागरिकों के मौलिक अधिकारों की रक्षा हेतु जो जारी समादेश होते हैं उसको हम लोग क्या कहते हैं? तो उसको परमादेश के नाम से जानते हैं, परमाधि परमाधिदेश के नाम से जानते हैं। ओके, तो उस चीज को ध्यान में रखिएगा, परमा आदेश जो होता है। अगर सात सौ सात सौ सत्तर प्रश्न है कि सरकारी बज, बजटों में जीरो बेस बजट पहले में प्रस्तुत किया जाता है, जीरो बेस बजट में पहले डैश में प्रस्तुत किया जाता है, यहाँ पे खाली स्थान होना चाहिए, तो कहाँ पे? तो यूएसए में इसको प्रस्तुत किया जाता है। ये ऑप्शन सही हो रहा है।
अगर बात करें 771 प्रश्न है कि फोटोग्राफी में फिक्स, फिक्सर के रूप में किसका प्रयोग होता है, तो फोटोग्राफी में सोडियम थायोसल्फेट का उपयोग होता है। ए ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है। 772 प्रश्न देखिए दोस्तों कि रेक्टिफायर का प्रयोग किया जाता है, तो रेक्टिफायर का प्रयोग किया जाता है एसी से डीसी में बदलने के लिए। डी विकल्प यहाँ पे सही हो रहा है। रेक्टिफायर का उपयोग एसी से डीसी में बदलने के लिए किया जाता है। अगर 773 प्रश्न की बात करें, स्थिर पानी में मिट्टी का तेल डालने पर मच्छर कम क्यों हो जाते हैं, इसका मेन रीजन क्या है? इसका मेन रीजन है कि लार्वा के सांस, सांस में बाधा डालता है। ये जो मिट्टी का तेल होता है तो वो जो, जो भी कीटाणु होते हैं तो उसके जो लार्वा होते हैं वो लोग को सांस लेने में बाधा डालता है, जिसकी वजह से वहां से भाग जाते हैं या मर जाते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, 774 प्रश्न है कि मृग तृष्णा बनाने का कारण क्या है, बनने का कारण क्या है? तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन के वजह से मृग तृष्णा बनता है। जिसे आप रोडों पर गए हैं तो रोड पर देखते होंगे बहुत दूरों से आपको कहीं कहीं नजर आएगा कि पानी है, तो अगर वहाँ आप लोग वहां पे जाते हैं तो ऐसा नहीं होता है, उसी को मृग तृष्णा के नाम से जानते हैं, जो पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण बनता है। अगर बात करें 775 प्रश्न पे कि चार रक्त समुदाय होते हैं, ए, ए बी, बी और ओ, इनमें से कौन सा रक्त जो समुदाय होता है जिसको हम सर्वदाता या दाता, दाता वैश्विक कहलाता है, तो ओ बोला जाता है। कौन सा है दोस्तों? तो वह जिसको सर्वदाता के समूह के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न जो है यहाँ पे देखिए 776 है कि ब्लीचिंग पाउडर होता है, तो ब्लीचिंग पाउडर जो होता है वह कैल्शियम क्लोराइड, कैल्शियम हाइपोक्लोराइड और बुझे हुए चूने का मिश्रण होता है, बुझे हुए चूने का मिश्रण होता है। तो बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है। अगर बात करें 777 प्रश्न पे कि निम्नलिखित में से कौन सी गैस का सर्वोच्च ऊष्मांक होता है, तो सर्वोच्च गैस का जो ऊष्मांक होता है वह होता है ब्यूटेन होता है। कौन होता है दोस्तों? तो ब्यूटेन होता है। ओके, अगला प्रश्न देखिए 778 प्रश्न है कि यहाँ पे कि प्रकाश का रंग निश्चित किया जाता है उसकी क्या पर, तो प्रकाश का जो रंग निश्चित किया जाता है वह उसके तरंग दैर्ध्य पर निर्भर किया जाता है। सी विकल्प यहाँ पे सही हो रहा है। अगर बात करें सात सौ उनासी प्रश्न को दोस्तों कि एक शाकाहारी को अपने शरीर के लिए आवश्यक फास्फोरस कहाँ से मिल सकता है, तो अगर बात करें उसका कहाँ से मिलेगा दोस्तों, तो दूध से मिलेगा। कहाँ से मिलेगा? तो दूध से मिलेगा। ठीक है, अगर बात करें 780 प्रश्न में कि परागण के लिए निम्न में से कौन सा तत्व जो है आवश्यक नहीं है, तो उस तत्व का नाम हो जाएगा आग। परागण के लिए ये जो है इस, इसकी आवश्यकता नहीं होती है। अब 781 प्रश्न देखिए कि मैक संख्या जो होता है ये किससे रिलेटेड होता है, तो मैक संख्या जो है यह हवाई जहाज से रिलेटेड है। डी विकल्प यहाँ पे सही हो रहा है।
सात सौ बयासी प्रश्न है कि निम्न में से कौन से वैज्ञानिक जो है पानी की टब में नहाते हुए, नहाते समय अचानक यूरेका, नहाते समय अचानक यूरेका, यहाँ पे फिर यहाँ पे ब्लैंक्स होगा, चिल्लाते हुए बाहर निकल आए थे। बहुत अच्छा सा प्रश्न है। तो उनका नाम आर्किमिडीज हो जाएगा। क्या होगा दोस्तों? तो उनका नाम आर्किमिडीज था। अगला प्रश्न है सात सौ तिरासी की गैस ज्वाला होता है, तो गैस ज्वाला जो होता है दीप्त होता है। ए विकल्प यहाँ पे सही हो रहा है। सात सौ चौरासी प्रश्न है कि इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं? तो आप लोग को पता है बैजानी आह पिनाला, इंद्रधनुष में सात रंग होते हैं। डी विकल्प यहाँ पे दोस्तों सही हो रहा है, ठीक है। और सात सौ पचासी प्रश्न देखते हैं कि निम्न में से कौन सा रस भोजन का पाचन करता है? तो वह जो पित्त रस होता है वह भोजन का पाचन करता है। ए विकल्प यहाँ पे सही हो रहा है। तो आज की क्लास में हम लोग सात सौ पचासी प्रश्न किए, कैसा लगा आप लोग को क्लास जरूर आप लोग comment करके बताइएगा, जितना हो सके आप लोग इसे शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही धमाकेदार प्रश्नों के साथ। तो आप लोग इस चैनल पर बने रहिएगा, लाइक करते रहिएगा और शेयर जरूर करते रहिएगा।